Hello everyone, welcome back to Organise Learning channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। तो Directorate of Education GNCT of Delhi की तरफ से उनतीस अक्टूबर 2021 के लिए मैथ्स की वर्कशीट है, worksheet number hundred. Class three के लिए वर्कशीट है। Learning आउटकम क्या रहेगा? Measuring length using standard unit की लंबाई आप माप पाएंगे स्टैंडर्ड यूनिट का इस्तेमाल करके। यहाँ सभी स्टूडेंट अपना नाम लिखेंगे और यहाँ अपने टीचर का नाम लिखेंगे। तो आज हम करेंगे नाप डंडी का इस्तेमाल। पिछली वर्कशीट में आपने अपने कदमों का इस्तेमाल करके दूरी नापी थी। उस खेल में आपने देखा कि एक जैसी दूरी के लिए भी आपके व आपके मम्मी या पापा के कदमों की संख्या अलग-अलग आई थी। तो इसका अर्थ हुआ कि लंबाई नापने का यह तरीका हर व्यक्ति के पैर की लंबाई के साथ बदल जाता है। तो अगर हम पैर के साथ लंबाई नापने का तरीका है उसको अगर देखें तो जिसका जो पैर होता है, सबका पैर का साइज़ एक नहीं होता है। तो अब अब अगर आप किसी एक चीज़ का लंबाई नापने के लिए अगर आप अपने आप पैर से, अपनी मम्मी के पैर से और अपने पापा के पैर से नपवाएंगे वो चीज़, तो वो अलग-अलग आएगा। तो ये तो इससे क्या होता है, नापने का तो जो तरीका है, इससे लंबाई क्या हो जाती है, वो बदल जाती है। तो इसलिए हमें लंबाई नापने के लिए कोई ऐसी वस्तु चाहिए जिसका इस्तेमाल करने पर एक जैसी दूरी का नाप सबके लिए एक जैसा आए। तो इसलिए ये तरीका तो अब हमारा यूज़ नहीं हो पाएगा। तो इसके लिए हमें एक ऐसा तरीका चाहिए कि ऐसी लंबाई नापने के लिए कोई वस्तु चाहिए जिसका इस्तेमाल करने पर हम एक जैसी दूरी को ही नाप करें, नाप सके और सबके लिए उसका जो उत्तर है वो सेम आए। हमें उम्मीद है कि आप सबके पास गणित की किताब होगी। उसकी पृष्ठ संख्या आठ पर बने इस चित्र की लंबाई, जैसे कि सात के चित्र में दिखाया गया है, तो आप क्या करेंगे, ये देखो, ये हमें एक चित्र दिखाया गया ना साइड में, ये वाला, ये चित्र है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, इसकी, इस चित्र की लंबाई जितनी है ना, जैसे मान लो ये इतनी है इसकी लंबाई, तो इतनी आपको क्या करनी है, जितनी एक कागज़ की पट्टी बनाई है इसे हम नाप डंडी कहेंगे। तो आप इतनी क्या कर लेंगे, कागज़ की पट्टी बना लेंगे इत, इसकी लंबाई जितना, ठीक है, और इसको हम बोलेंगे नाप डंडी। इसी का इस्तेमाल करके अब हम वस्तुओं को नापेंगे। तो अब इसी का इस्तेमाल करेंगे, इस नाप डंडी का, और हम वस्तुओं को नापना शुरू करेंगे। इसी नाप डंडी का इस्तेमाल करके हमने आपकी गणित की किताब मैथ्स मैजिक की चौड़ाई नापी है। तो इसका इस्तेमाल करके ही जो मैथ्स मैजिक की जो चौड़ाई है ना, चौड़ाई, ठीक है, वो इन्होंने जैसे ये देखो इस तरीके से ये चौड़ाई हो जाएगी, ये लंबाई होती है और ये क्या होती है, चौड़ी है ना ये बुक इस तरीके से, तो ये चौड़ाई नाप ली इन्होंने। चित्र में देखिए, हमने किताब के एक कोने में नापडंडी को रखा, जहां नापडंडी खत्म हो रही है वहां पेंसिल से निशान लगाया गया है। नापडंडी उठाकर फिर से उसी निशान पर रखी गई है। तो ये देखो इन्होंने क्या किया, ये जो नापडंडी थी इस तरीके से रखी। अब जैसे ही जहाँ ये नापडंडी खत्म हुई वहाँ पेंसिल से निशान लगा दिया और फिर इस नापडंडी को उठाकर वापस जो है इस पेंसिल के निशान से लेकर और फिर नापा, ठीक है।
उससे आगे पूरी नाप डंडी नहीं आएगी। देखो, लेकिन फिर भी जगह बच गई यहाँ, ये इतनी सी बुक की है ना, लेकिन इससे आगे अब ये पूरी नाप डंडी तो आ नहीं सकती, वो बाहर निकल जाएगी ना। तो आ, इससे आगे पूरी नापडंडी नहीं आएगी, पर थोड़ी जगह अभी बाकी है। तो इस तरह किताब की चौड़ाई हुई। तो किताब की चौड़ाई की अगर बात करें तो हम कैसे लिख सकते हैं इसको, दो नाप डंडी से ज़्यादा। देखो एक नाप डंडी लग गई, दूसरी लग गई और इससे भी ज़्यादा जो है अभी भी बची हुई है, लेकिन पूरी नाप डंडी यहाँ पे आ नहीं सकती, तो तीन तो पूरी हो नहीं सकती, लेकिन दो से ज़्यादा हो गई है। तो इसको आप लिखेंगे दो नाप डंडी से ज़्यादा। तो हम किताब की चौड़ाई कितनी लिख सकते हैं, दो नाप डंडी से ज़्यादा। अब देखते हैं नीचे, आज आप नीचे लिखी हुई वस्तु की लंबाई नाप डंडी से नापकर पता लगाइए। तो आपको इन वस्तुओं की जो है नाप डंडी से लंबाई पता करनी है सब वस्तुओं की। तो जैसे गणित का जादू किताब की लंबाई, देखो अभी हमने चौड़ाई देखी, तो आपको ऐसे ही नाप डंडी की सहायता से ये जो लंबाई है ऐसे ही देखनी है कि कितनी नाप डंडियों में ये पूरी हो जाएगी। क्या ये पूरी दो में होएगी, पूरी तीन में होएगी, दो से ज़्यादा में होएगी, दो से कम में होएगी। तो इस तरीके से आपको सब चीज़ों की जो है नाप डंडी से नाप कर पता लगाना है, ठीक है। तो ये आप लोगों का होमवर्क रहेगा, गणित का जादू किताब की लंबाई। फिर जो आपके मम्मी या पापा का फ़ोन है उसकी भी ऐसे ही नाप डंडी से करेंगे। फिर पेंसिल बॉक्स जो होता है आपका उसकी भी लंबाई ऐसे ही देखेंगे। अपने हाथ की लंबाई भी आपको ऐसे ही देखनी है। जो आपके घर में मेज़ है, मेज़ की लंबाई भी ऐसे ही देखनी है। आपको जो स्कूल डायरी मिली हुई है उसकी लंबाई भी आप नाप डंडी से नापेंगे और जो आपको स्कूल बैग मिला हुआ है उसकी लंबाई भी आप नाप डंडी से मापेंगे और यहाँ पर लिखते जाएंगे। मान लीजिए अगर दो नाप डंडी लगी है तो आप लिखेंगे दो नाप डंडी, ठीक है। पूरी तीन लगी है तो लिखेंगे तीन नाप डंडी, ठीक है। पूरी तीन नहीं लगी है लेकिन दो से ज़्यादा है तो क्या लिखेंगे, दो से ज़्यादा नाप डंडी। मान लीजिए तीन से ज़्यादा है लेकिन चार पूरी नहीं है तो क्या लिखेंगे, तीन नाप डंडी से ज़्यादा। तो इस तरीके से आपको ये सारी की सारी लंबाई जो है अपनी नाप डंडी आप बनाएंगे और उससे आज पता करके इस वर्कशीट में लिखेंगे। तो अगर आप चाहें तो यह काम जोड़े में भी कर सकते हैं, तो मतलब आप दो दो के पेयर बना सकते हैं। जैसे आपका जो भी बेस्ट फ्रेंड है आप उसके साथ वीडियो कॉल पर ये काम कर सकते हैं। यदि संभव हो तो अपने मित्र को वीडियो कॉल कीजिए और आप दोनों यह काम नापडंडी का इस्तेमाल करके एक साथ कीजिए। तो आप दो जो है मित्र मिलकर इस काम को कर सकते हैं, ठीक है। और अभिभावकों के लिए सुझाव रहेगा कि लंबाई नापने के अलग-अलग तरीकों जैसे कि हथेली से नापना, रस्सी से नापना के बारे में बच्चों से बातचीत कीजिए। और को, कोरोना से बचने के लिए कोविड नाइन्टीन के विरुद्ध लड़ाई में सुरक्षित रहने के लिए सभी मास्क ज़रूर पहनें। तो आशा है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।